नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। तो आज के VIDEO LECTURE में हम ऐसे टैबलेट के बारे में स्टडी करेंगे कि जो काफ़ी सारे प्रॉब्लम सॉल्व करती है, जैसे कि स्ट्रोक होने की जो संभावना होती है उसको रोकती है ये मेडिकेशन की, चाहे ब्रेन स्ट्रोक होता है या फिर हार्ट अटैक का जो प्रॉब्लम होता है, तो उसको रोकने में ये मेडिकेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा मदद करती है। फिर तीसरा जो हम प्रॉब्लम देखें तो जो शरीर में ख़राब कोलेस्ट्रॉल का जो लेवल बढ़ जाता है तो उसको कम करने में भी ये मेडिकेशन आपकी मदद करती है। फिर जो खून की नसें जो ब्लॉक आ जा, ब्लॉक हो जाती है, यानी कि जो ब्लड वेसल्स हमारे ब्लॉक हो जाती हैं, उसको भी ठीक करने में ये मेडिकेशन जो है मदद करती है। तो उसके बारे में सीखेंगे हम आज के VIDEO LECTURE में और कवर करेंगे ये सभी टॉपिक्स और उसकी डिटेल स्टडी करेंगे और जानेंगे कि ये दवाई कैसे काम करती है, कितने डोज में आपको लेना है, प्रेगनेंसी कैटेगरी क्या रहेगी और कौन से उसके ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस हैं। तो सबसे पहले बेसिक से शुरू करते हैं। तो ये मेडिकेशन का जो क्लास है वो है H M G coenzyme A reductase inhibitor, यानी कि उनको स्टेटिन्स कहा जाता है। LIPIKIND जो है उसका ब्रांड नेम है और एटोरवास्टेटिन जो है उसके अंदर रहा सॉल्ट कंटेंट है। और 10 एम जी के अंदर ये अवेलेबल है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लिपिकाइंड 10 का मतलब ये होता है कि इसके अंदर 10 मिलीग्राम जितना अटोरवास्टेटिन जो है वो प्रेजेंट है। मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल्स उसके मैन्युफैक्चर है कि जो एक इंडियन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल और हेल्थ केयर प्रोडक्ट कंपनी है, जिसकी हेड ऑफिस इंडिया में दिल्ली में है। तो अब उसके यूज़ देख लेते हैं कि जो ऐसे पेशेंट्स है या फिर ऐसे जो लोग हैं कि जिनका ब्लड कोलेस्ट्रॉल जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है, तो उनको ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब की जाती है। दूसरा, हार्ट अटैक की जो संभावना होती है उसको रोकने के लिए उसको प्रिस्क्राइब किया जाता है। फिर प्रिवेंशन ऑफ स्ट्रोक या फिर ब्रेन स्ट्रोक की जो कंडीशन होती है, हाई कोलेस्ट्रॉल है आपके ब्लड के अंदर, या फिर आ, ऐसे पेशेंट के जिनको स्ट्रोक का रिस्क है, तो वो प्रिवेंट करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो उनको प्रिस्क्राइब की जाती है। तो यहाँ पे मैं वीडियो के बीच में आपको बताना चाहूँगा कि जो हमारी बुक है डिसीज एंड ट्रीटमेंट की, वो अब अवेलेबल है कि जिसको आप ऑर्डर कर सकते हैं। तो ये मल्टी कलर बुक रहेगी कि जिसके अंदर आप बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखेंगे और उनके उपचार के बारे में सीखेंगे। तो इसको ऑर्डर करने के लिए आप ये दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से हमारी मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। तो बुक को ज़रूर से ऑर्डर करें। अब आते हैं टॉपिक पे वापस और लेबल स्टडी करते हैं सबसे पहले लिए टैबलेट की। तो यहाँ पे हम देखें तो मैनकाइंड का लोगो है। आरएक्स का मतलब होता है कि ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है। ऑटोरवास्टेटिन टैबलेट जो है वो इंडियन फार्माकोपिया के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग टू बनाया गया है। फिर टैबलेट का हम टाइप देखें तो ये फ़िल्म कोटेड टैबलेट है। और शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन ड्रग रहेगी, इसका मतलब ये होता है कि जब भी उसको रिटेल में बेचा जाता है तो प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको बेची जाती है। स्टोरेज की हम बात करें तो मॉइस्चर से उसको प्रिवेंट करना है आपको और ऐसी जगह पे रखना है कि जहाँ पे टेम्परेचर तीस डिग्री या फिर उससे कम हो। और बच्चों से खास ये मेडिकेशन को दूर रखने तो इस तरह से प्रॉपर रखना है। फिर एलू एलू पैकिंग जो होता है उसमें ही अवेलेबल है और एक पैकिंग के अंदर टोटल पंद्रह टैबलेट्स जो है वो रहती है। वर्किंग की हम बात करें तो ये मेडिकेशन काम कैसे करती है? तो ये मेडिसिन हमारी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल के प्रोडक्शन के लिए ज़रूरी एंजाइम को ब्लॉक करके अपना काम कर देगी। जो H M G coenzyme A reductase जो एंजाइम होता है, उसको इनहिबिट करके ये मेडिकेशन अपना काम करती है जो कोलेस्ट्रॉल के प्रोडक्शन के लिए ज़रूरी होते हैं। अगर ये एंजाइम ही बनना बंद हो जाता है तो आगे जाके कोलेस्ट्रॉल नहीं बन पाता और कोलेस्ट्रॉल धीरे धीरे बंद हो जाता है बनना और जो जमा हुआ कोलेस्ट्रॉल है वो भी धीरे धीरे कम होने लगता है। तो ऐसा होने पर कम कोलेस्ट्रॉल जो है वो आपके आर्टरीज के अंदर जमा होता है और ये जो प्रॉब्लम होता है कि बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ने से ब्लड वेसल जो है वो ब्लॉक हो जाते हैं कि यहाँ पे आप देखो धीरे धीरे वो ब्लॉक होने लगी है और कंप्लीट ब्लॉक हो जाने पर स्ट्रोक का प्रॉब्लम होता है। तो ये मेडिकेशन इस तरह से ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व करती है। अब बात करते हैं इसके डोज की तो डोज क्या रहेगा? तो जो एडल्ट पर्सन है वो 10 से लेकर 80 मिलीग्राम जितना ले सकता है पर डे। तो ये टैबलेट के अंदर 10 एमजी जितना मेडिकेशन है तो दो से तीन टाइम जो है वो इसको खासकर प्रिस्क्राइब किया जाता है, पर डिपेंड ऑन पेशेंट के कंडीशन कि उसके अंदर ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल कितना है, रिपोर्ट के बाद ही प्रॉपर डोज जो है वो उनको प्रिस्क्राइब किया जाता है। छठा हम देखें तो इसकी प्राइस वगैरह क्या है तो उसकी जो लेटेस्ट प्राइस हम देखें दिसंबर 23 के अकॉर्डिंग टू तो वो है फोर्टी सिक्स रुपीज़ अराउंड पंद्रह टैबलेट की। तो मतलब एक टैबलेट की हम प्राइस देखें तो अराउंड थ्री रुपीज़ के आसपास पड़ती है। यहाँ पे मैं आपको फिर से रिमाइंडर देना चाहूँगा कि आप हमारी जो बुक है डिसीज एंड ट्रीटमेंट उसको ज़रूर से परचेस कर सकते हैं। तो ये जो बुक है उसको परचेस करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर जो हमारी मोबाइल एप्लीकेशन है उसको ज़रूर से डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अब लिपिकाइंड के साइड इफ़ेक्ट्स देखते हैं तो नोजिया, वॉमिटिंग, डायरिया हो सकता है, हेडेक या फिर जॉइंट पेन जैसा हो सकता है, विजन ब्लर हो सकती है किसी की, मसल्स में वीकनेस जैसा आप फील कर सकते हैं, एलर्जिक रिएक्शंस हो सकती है या फिर हाइपर ग्लाइसेमिया। तो ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलती है। वार्निंग ये रहेगी कि अगर आपको स्टेटिन्स की एलर्जी है तो इसको यूज़ ना करें।
मसल्स डैमेज है किसी के, प्रेगनेंसी पीरियड है, लैक्टेशन पीरियड है, लीवर आपका ख़राब है या फिर लीवर फेल है, या फिर डीकम्पेंसेटेड सिरोसिस की जो प्रॉब्लम है, तो ये जो सभी कुछ ऐसे कंडीशन है कि ऐसे में आप ये जो LIPIKIND TABLET है उसको यूज़ ना करें। प्रेगनेंसी कैटेगरी हम देखें तो उसकी डी है। सो प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान ये जो मेडिकेशन है उसको आप कभी भी यूज़ ना करें, ये खास ध्यान रखें। तो यहाँ पे जो लिस्टेड मेडिकेशन है जैसे कि सिफालेक्सिन है, टेट्रासाइक्लिन, जेंटामाइसिन, कुछ एंटी फंगल जैसे कि मिकोनाजोल, फ्लूकोनाजोल, कीटोकोनाजोल, एंटीवायरल में एबेकाविर है, तो ये सभी मेडिकेशंस के साथ अटोरवास्टेटिन जो है वो ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस करती है। तो कभी भी अटोरवास्टेटिन के साथ ये जो मेडिकेशन है उसका आप कॉम्बिनेशन कभी भी ना बनाएं। ऐसे ही यहाँ पे रेट्रोविर है, रिबाविरिन है, एल्बासवीर है, साइक्लोस्पोरिन, एमियोडेरॉन, वेरापामिल, डिल्टिएजेम, टेनोफोविर या फिर डिसोप्रोक्सिल जैसे मेडिकेशन के साथ भी इसकी ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस होती है। तो ये कॉम्बिनेशन आप कभी भी यूज़ ना करें। तो अगर आपको मेरा ये वाला वीडियो अच्छा लगा है तो आपको ये वीडियो भी ज़रूर से अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे क्लिक करके मेरा ये वीडियो भी आप ज़रूर से देखें कि जहाँ पे भी आप काफ़ी ज़्यादा मेडिसिन और बीमारियों के बारे में नॉलेज गेन कर पाओगे। So good luck and all the best. Video अच्छा लगा है तो आपको ये वीडियो भी ज़रूर से अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे क्लिक करके मेरा ये वीडियो भी आप ज़रूर से देखें कि जहाँ पे भी आप काफ़ी ज़्यादा मेडिसिन और बीमारियों के बारे में नॉलेज गेन कर पाओगे। So good luck and all the best. Video अच्छा लगा है तो आपको ये वीडियो भी ज़रूर से अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे क्लिक करके मेरा ये वीडियो भी आप ज़रूर से देखें कि जहाँ पे भी आप काफ़ी ज़्यादा मेडिसिन और बीमारियों के बारे में नॉलेज गेन कर पाओगे। So good luck and all the best. Video अच्छा लगा है तो आपको ये वीडियो भी ज़रूर से अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे क्लिक करके मेरा ये वीडियो भी आप ज़रूर से देखें कि जहाँ पे भी आप काफ़ी ज़्यादा मेडिसिन और बीमारियों के बारे में नॉलेज गेन कर पाओगे। So good luck and all the best.